Hello guys, welcome to Java tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम TreeSet class के बारे में डिस्कस करेंगे। गाइस, इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। जावा में TreeSet class क्या होता है? जावा में TreeSet class Set interface को इम्प्लीमेंट्स करता है और यहाँ पर Set interface storage के लिए ट्री का यूज़ करता है। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हुए हैं जावा में TreeSet class के, उनको एक बार यहाँ पर समझ लेते हैं। Point number one, Java TreeSet class unique elements को कंटेन करती है, जैसे कि हैश सेट करता है। Point number two, Java TreeSet class में एक्सेस और रिट्रीवल टाइम्स फास्ट होता है। Point number three, Java TreeSet class null elements को अलाउ नहीं करता है। Point number four, Java TreeSet class synchronize नहीं होता है। Point number five, Java TreeSet class ascending order maintain करता है। चलिए एक एग्जांपल के साथ इसे समझ लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले मैं यहाँ जो TreeSet class है उसका ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ। जावा के यूटिल पैकेज के इनसाइड TreeSet एक क्लास है और यहाँ पर इस के इनसाइड में स्ट्रिंग टाइप के एलिमेंट्स ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ मैं इसे स्ट्रिंग टाइप का बनाऊँगा। अब इस ऑब्जेक्ट को मैं इसी क्लास के रेफरेंस में असाइन कर दूंगा। चलिए यहाँ पर अब हमें स्ट्रिंग टाइप के एलिमेंट्स ऐड करना है, तो यहाँ TreeSet के पास ऐड नेम का मेथड होता है, उसकी हेल्प से हम यहाँ पर स्ट्रिंग टाइप के एलिमेंट्स ऐड करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर यश नेम ऐड कर देता हूँ। यहाँ मैं संजू नेम को ऐड कर देता हूँ। मैं एक बार और यहाँ पर यश नेम को ऐड कर देता हूँ। यहाँ पर मैं मंजू नेम को ऐड कर देता हूँ। अब TreeSet के इनसाइड से इन स्ट्रिंग टाइप के एलिमेंट्स को मुझे निकालना है और निकाल के प्रिंट करवाना है। इसके लिए मैं यहाँ पर जो TreeSet नेम का क्लास है उससे इटरेटर नेम के मेथड को कॉल करूँगा। इससे मुझे इटरेटर interface का ऑब्जेक्ट मिलेगा, तो यहाँ इस ऑब्जेक्ट को मैं इटरेटर interface के रेफरेंस में असाइन कर दूँगा।
अब यहाँ पर जो एलिमेंट्स है उन्हें निकालने के लिए मैं यहाँ वाइल लूप यूज़ करूँगा। और इस इटरेटर के ऑब्जेक्ट से मैं यहाँ हैश नेक्स्ट नेम की मेथड को कॉल करूँगा। जब तक इटरेटर के इनसाइड एलिमेंट्स इसे मिलते जाएंगे तो ये ट्रू रिटर्न करेगा और जो भी एलिमेंट निकलेंगे उनको मैं यहाँ प्रिंट करवाऊँगा। प्रिंट करवाने के लिए मैं यहाँ पर system dot out dot print L statement का यूज़ करूँगा। यहाँ पर इटरेटर के ऑब्जेक्ट से मैं नेक्स्ट नेम के मेथड को कॉल करूँगा। इससे जो एलिमेंट निकलेंगे वो यहाँ पर निकलते जाएंगे और system dot out dot print L statement की हेल्प से प्रिंट होते चले जाएंगे। चलिए रन करके चेक करते हैं और देखते हैं कि जो हमने पॉइंट समझे थे उनके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये एग्जाम्पल वर्क कर रहा है या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहली बात यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर मेंटेन हुआ है और दूसरी बात यह है कि यहाँ पर यूनिक एलिमेंट ही कंटेन हुए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो यश है वो टू टाइम था, बट यहाँ पर एक ही बार यहाँ पर प्रिंट हुआ है। तो गाइस आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने TreeSet class के बारे में डिस्कस किया। I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।